वह दुनिया का सबसे भागशाली बच्चा है, आस्तिम उसे 10 डॉलर का नोट मिलता है, वह वॉंका चॉकलेट बार खरीदने के लिए सूपर मार्केट जाता है, रैपर हटाता है, गोल्डन टिकेट दिखता है, दुनिया में ऐसे केवल 5 टिक्ते है, नस्दी का एक आदमे प एक पाइट खाऊं और चॉकलेट एक पक्षी बन जाएगी, उसमें नहीं पिखलने वाली आइस क्रिम भी है, यहां तक कि भारत के राजकुमार के लिए भी उसने चॉकलेट बनाई है, वॉंका की प्रोडक्स, दुनिया में सिक्का जमता जा रहा था, चल्दी, प्राइब बन्दिया जंगल में जाते हैं, नए फ्लेवर्स की तलाश में, आश्चरित से उन्हें जंगल में बौने लोगों के जंचाती मिलती है, वो बड़े हरी कीड़ी को खाने में काम लेते हैं, उसे महमानों को भी परोस्ते हैं, वोंका इन लोगों को मना नहीं कर प करने लगते आज जब वॉंका अपने बाल काट रहे थे तो सफिद बालों को देखा फैक्टरी के लंबे भवशु को देखते हो उन्होंने एक नया वारीज दूने का निर्णे लिया इसलिए वॉंका चॉकलेट की रैपर्स में पांच टिकेट उनल दिये थे उन्हें दुनि लाम के इस लड़के का सबसे बड़ा सपना था वॉंका की चॉकलेट फैक्टर में विजिट करना लेकिन वह एक चॉकलेट बार नहीं खरीच सकता था घर के आरती खलात अच्छे नहीं थे घर के साथ लोग छोटे कस्वे में जल जल घर में रहते थे लेकिन कुछ दिन पह लाम कोई टिकेट नहीं थी चाली सब क्यों मुश्कुराता है और अपना बर्देर प्रेसंत दिखाता है दुनिया की सबसे स्वादिश चॉकलेट इसके अंदर पांच टिकेट है जन बच्चों के पास से टिकेट है वे दुनिया के सबसे बड़ी चॉकलेट फैक्री जाने लेट जिसे चिंगम चबाना पसंद था यूँव आवस्ता से प्रतियोगी कुछ भी हो फरस्ट आने के आदर कुछ दिनों पहला उसे चिंगम में वर्ल्ल चैंपिन जीती तीन महीन तो गम चबाए थी चौता था होशिया बच्चा माई को से टिकेट की लोकेशन का अंदा से चौकलेट ली भागे ने साथ दिया इसके अंदर वह अंतिम टिकेट थी वह चल्दे से कहर आया उसके दादा कई सालों से बिस्तर पलेड़ी थे टिकेट देकर तुरन खड़े हो गए नाच ने लगे अगले दिन शहर के लोगों के उपस्तिती में पाच परिवार फैक् अगस को निकाला गया फिर यहां काम करने वाले बॉने लोग आए और गाना डांस किया अगस खाने को लाल ची था इसलिए बड़ा सी गेट प्राइस जीतने के लिए सही न था इसके बाद अगस गेम से बाहर हो गया बचे हुए चार परिवार कैंडी की बनी हुई ड्राग गंजा बंदूर करें यहां एक चिंगम बार थी इसे खाना तीन बार खाना खाने के बराबर था फिर भी प्रोड़क को टेस्ट करना था वाइलिट ने यहां सुना उस तक चिंगम की चैंपेशिप दिखाने की सोची बार को मुह में रखा कुछ देर में उसका शरी पीला पड़ गया चरीड बड़ा होता गया वह बड़ी सी ब्लूबैरी बन गई वह अलिट पीखेल से बाहर हो गई अब देखना है सॉल्ट की नकली मुस्कान कितनी कारगर है उसके बड़े दातों वालों मुह कुद देखो वह चाती है कि उसके पापा वांका चॉकली पर खीच लाई एक लरी सॉल्ट की सिर पर गिरी उससे सोचा कि वाव एक बेकार बादा में और इसे कच्च्र में फेक दिया इस तरह सॉल्ट खेल से बाहर हो गई वहां दो बच्चे बच्चे थे वांका उनको काच का एलिवेटर पर ले गए वे चॉकलेट के एवरेस पर नहीं एक चमक दे प्रकाश की तरह पर ट्रांस्पोटेशन मशीन पर कूत पड़ा एक चमक दा रौशने के बाद मायक एक टीवी में आ गया वह चोटा हो गया इस तरह मायक भी खेल के बहार हो गया अब केवल चार्ली ही बचा था चार्ली फाइनल सिकेट प्राइस पाने तरह दिकारी है चार्ली ते ज्यादा कुझ नहीं खा लेकिन तुरन राधी हो गया लेकिन जब ओंका ने शर्ट पताई कि चार्ली को फाक्ट्र में के लिए रहना है उसे अपने परिवार से मिलने की अनुमती नहीं है यह सुनकर चार्ली नमना कर दिया उससमें परिवारा कोई चॉकलेट मिली कैंडी निकाली मुह में टाली तब से गुप चुप अलग अलग तरीके की चॉकलेट खाना शुरू कर दिया वे विबिन फ्लेवर्स और हैसास को डायरी में नोट रखते थे बाद में पापा को बताया वे दुनिया के सबसे स्वाधिश चॉकलेट बनान चाली की शब्दुन उनके दिल की गांट खोल दी चाली की मदद से वे दोनों वॉंका के पापा के क्लिनिक पड़ गए पाप और बेटे ने कई सालों से एक दूसरे को नहीं देखा था गले मिलकर रोने लगे चाली ने दिवार पर अकबार के कॉलाज देखे लगा वॉंक को है